स्वागत आपका इस्ट्राटिक जीके में आज के इस वीडियो में हम जितने भी सांस्कृतिक कारेकरम होते हैं जैसे कि कहीं पे उधगाटन हो रहा है या फिर महुच्षो या फिर मेले इन सभी की बात हम इस वीडियो में करेंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो पहला question आपके सामने है कि प्रती वर्स हाथी महसो कहा मनाया जाता है। तो प्रती वर्स हाथी महसो मनाया जाता है, यह मनाया जाता है जैपुर में थिक है। यानि ए option इसका correct option होगा। जैपूर आप ऐसी आद रखेंगे कि जो राजस्थान है वो वहाँ पर राजा और महराजा रहते हैं और राजस्थान की राजधानी है जैपूर तो इस तरीके से आप हाथी महोट्सो को जैपूर से याद रख सकते हैं, ठीक है, इस महोट्सो में हाथियों को बहुत अच्छे से सजा कर नहला कर लाया जाता है, ठीक है, चलिए next question है, तो अगला प्रशन है, प्रशन नंबर 2, कि मेदम मेफाई किस प्रदेश का त्योफार ह तो मे दम मे फाई है असम का त्योहार इस त्योहार में होता क्या है इसको ताई आहोम जंजात जो है इसको मनाती है और इसमें अपने जो पूरो जो हैं उनको प्रसाद भी चढ़ाती है और पारंपरिक तरीके से यहां पर बली भी दी जाती है इस त्योहार में तो मे दम मे फ जैसे कि जो पंजाबी भाषा है वो गुरु मुखी लिपी से बनी हुई है ठीक है इसी तरीके से कई भाषाएं हैं जो कि अलग अलग लिपी से बनी हुई है लेकिन वो लिपी किस लिपी से बनी है यही इसमें पूछा है कि गुरु मुखी डोगरी और सिंधी लिपी की उत् तो यह है आपका केरल का यानि कि ए ओप्षन हमारा इसका correct option हो जाएगा ठीक है next है question number 5 बासव श्री पुरसकार किस सरकार द्वारा दिया जाता है तो जो बासव श्री पुरसकार है वो दिया जाता है करनाटक सरकार द्वारा जो भी सामाजिक सुधार के लिए जो भी योगदान देता है उसको ये बासव श्री पुरसकार से सम्मानित किया जाता है नेक्स्ट है कोशन नमबर 6 राश्क्य इसमारक प्रादिकारण के चेर परसन को कौन नियुक्त करता है ठीक है इंगलिश में कहें अगर तो नेशनल मानूमेंट अथॉल्टी के चेर मैंन को कौन एपॉइंट करता है तो उसको करता है रस्टपती यानि की A option हमारे इसका correct option तो राजपी थोरा इस्थित है नई दिल्ले में यानि C option आपका correct option हो जाएगा प्रशन नमबर 8 है चिस्ती सिलसिला एक सूफी सिलसिला है जो चिस्त कसबे से शुरू हुआ चिस्त कसबा कहां पर इस्थित है ठीक है सिंपल सा इसमें यही पूछा है कि चिस्त कसबा कहां प जहा जाता है यानि कि दूसरा बुध किसे कहा जाता है ठीक है यह कहा जाता है पदम संभों में यानि ए और शेत्र में सब्से अच्छा योगदान देने वाले को दिया जाता है और यह सबसे उचित्म पुरसकार है सिनेमा जगत का ठीक है, next है, question number 11, हर साल रमजान पिछली साल से कितने दिन पहले या फिर कितने दिन बाद होता है, ठीक है, बहुत ही मादपूर्ट प्रस्ण है, हर किसी को नहीं पता होगा, सिर्फ मुस्लिम कास्ट को ही पता हो सकता है, तो ये इसका सही अंसर होगा, 11 दिन पहले, ठीक है, यानि ए option इसका correct option होगा, हर साल जो रमजान है, वो पिछली साल से 11 दिन पहले आ जाता है, ठीक है, next है, question number 12, केके बिड़ला foundation दोरा दिये जाने वाले सरसोती सम्मान के बारे में कौन सा कथन सही है, ठीक है, तो जो केके बिड़ला foundation है, वो सरसोती सम्मान देता है, तो ये क से समंधित है, तो ये पहला इसमें option है, कि यह पुरसकार वार्षिक है, बिल्कुल सही बात है, कि जो ये पुरसकार होता है, उस साल में एक बार दिया जाता है, तो वार्षिक पुरसकार सही है, जो जूरी की अधचता है, वो भारत के पूर्व मुख्य नय धीस करते हैं, बिल्कुल जिसे जो जूरी होती है इसका मतलब कि ये सरसोती सम्मान देने वाला जो जज होता है उसको जो है कौन यूद करता है पूर्व नियाय धीस करते हैं ठीक है ये भी सही बात है यहां केवल भारतिये नागरी को ही दिया जाता है तीसरा ओप्शन भी आपका बिल्कु भासाओं में से किनी एक भाषा को हर साल जो है दिया जाता है ये सरसोती सम्मान तो चौथा आपका गलत हो जाएगा बाकि तीनों आपके सही होंगे तो आपके इस्वाथ यह सी ऑप्शन हमारा सही होगा एक, दो और तीन ठीक है तीक है आपका प्राप्शन आपका करेक्ट option हो जाएगा ठीक है अगला प्रश्ण है प्रश्ण नमबर 14 भगत आंदोलन निम्लिखित में से किस जंजात से सम्मंधित है ठीक है जो भगत आंदोलन है वो सम्मंधित है आपके भील जंजाती से ठीक है और भील जंजाती जो है राजस्थान गुजरात मत्यपरदेश बहुत अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं ठीक है जो भी जो है भगत आंदोलन में सामीर हो जाता है वो पूरी तरीके से vegetarian हो जाता है मतलब कि उसको मांस मचली अंडा ऐसा कुछ भी खाना जो है वो वर्जित कर दिया जाता है ठीक है तो B option आपका correct option होगा एलिफेंटा की गुफाएं मुख्य रूप से किस वन से समंधित है ठीक है यह समंधित है आपकी राष्ट कूट वन से यानि D option इसका correct option होगा अगला प्रशने प्रशने 16 केंद्रिय भारतिय भाषा संस्थान कहां पर इस्थित है ठीक है तो केंद्रिय भारतिय भाषा संस्थान यह इस्थित है आपका मैसूर में यानि की B option इसका correct option हो जाएगा ठीक है अगला प्रशने भारतिय संगीत में अभंग किस देवता के भजन होते हैं उसमें एक भजन होता है अभंग ठीक है यह जो है समर्पित होता है विट्वल देउता को यानि कि C option इसका correct option हो जाएगा ठीक है अगला प्रशन है प्रशन नमर 18 भारतिये मूल के निमलखित किस व्यक्ति का नाम यरूशिलम में भारतिये धर्मशाला से जुड हुआ है सेख मुहमद मुनीर हसन अंसारी का यानि ए ओप्षन आपका correct option हो जाएगा अगला प्रशन है कि निर्थ्य रूप लटा पद किस निर्थ से संबंधित है तो यह संबंधित है भरत नाट्यम जो भरत नाट्यम निर्थ्य होता है उसमें एक पाल्ट आता है लटा प भीमा देवी मंदर किस प्रदेश में है तो प्राचीन भीमा देवी मंदर यह आपका इस्थित है हर्याणा में हर्याणा के पंच कुला में इस्थित है यह भीमा देवी मंदर ठीक है अगला प्रशन है प्रशन नमबर 21 संस्कृत वड माला में कितने अक्षर होते हैं ठीक ह मंदिर की पहाली के लिए निम लिखित देशों में से किसके लिए काम कर रहा है ठीक है सबसे पहले ही जानेंगे जो ताप्रमो मंदिर आपको यहां पर दिख रहा है ताप्रमो मंदिर है आपका कमबोडिया में ठीक है लेकिन यह जो इंडोनेसिया है इसको देने के लिए जो जो है help कर रहा है कि इसको इंडोनेसिया को दे दिया जाए तो इसका जो है correct option होगा इंडोनेसिया ठीक है लेकिन यह याद रखेंगे जो ताप्रमो मंदिर है यह स्थित है कंबोडिया में लेकिन भारत जो है request कर रहा है कंबोडिया से कि इंडोनेसिया में जो है कर दिया से यानि a option इसका correct option होगा अगला प्रशन है रिगान थुप टेन मनो विज्ञान मठ कहां पर इस्थित है तो यह आपका इस्थित है उड़ीशा में यह मठ इसलिए important है क्योंकि इसका उद्घाटन जो है दलाई लामा ने किया था 2010 में ठीक है तो a option इसका correct option हो जाएगा मुटों के पास पाया जाता है रूम टेक मठ ठीक है अगला प्रशन है प्रशन बर 26 दलाई लामा तिबती बहुत धर्म के निमलखित उप स्कूलों में से किस के आस्थाई प्रमुख है ठीक है तो यह है गुलुक पाके यानि d option इसका correct option हो जाएगा अगला प्रशन है प्र अगला प्रशन है प्रशन बर 28 निमलखित में से किस सिख गुरु ने सिखों की धार्मी किताब गुरु गरंत साहिप को निश्चित किया और यह निश्चे किया कि यह पुस्तक सिष्चकों की अस्थाई गुरु होगी ठीक है तो यह किया था गुरु गोविंद सिंग ने और गुरू गोविन सिंग जो है, दसमें सिख गुरू थे और अंतिम सिख गुरू थे, सिख समुदायके, यानि B option इसका correct option होगा, प्रश्च नमबर 29 है, भारत में किस गायन का गाना सबसे पहले record हुआ, तो यह हुआ था, गौहर खान का यानि C option इसका correct option होगा, ठीक है, कैसी महिला थी, जो है, इनका गाना record किये गया था, इनका नाम है गौहर जान, ठीक है, अगला प्रश्चन है, प्रश्च नमबर 30, ग्यान पीट पुरसकार के पहले विजेता किस प्रदेश से थे, ठीक है, तो जो ग्यान पीट पुरसकार है, इसके जो विजेता है, यह थे केरल से, यानि ए ओप्शन इसका correct ओप्शन हो जाएगा, ठीक है, यह थे संकर कुरूप जिनको 1965 में जो है, मल्यालम भासा के लिए ज्यान पीट पुरसकार सम्मानित किया गया था, ठीक है, यह मैरे आज की सिरीज आयो कि वीडियो को पसंद आए होगी, वीडियो को पसंद झाल